हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम क्लास फोर्थ के सब्जेक्ट मैथमेटिक्स के Periodic Assessment को सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है टिक द करेक्ट ऑप्शन। यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिए गए हैं और ऑप्शन दिए गए हैं, तो आपको सही ऑप्शन को सेलेक्ट करना है और राइट मार्क करना है। Question is the greatest number is, तो यहाँ पर ऑप्शन है six thousand two hundred fifty four, nine thousand, seven thousand six hundred eighty nine, five thousand six hundred fifty four. तो ग्रेटेस्ट नंबर इज नाइन थाउजेंड, तो answer is option number B, right mark करेंगे। नेक्स्ट है the smallest number is four thousand three hundred eleven, one thousand two hundred thirty four, three thousand four hundred fifty five and one thousand three hundred twenty four. So smallest number is one thousand two hundred thirty four. So answer is option number B, right mark करेंगे। Next is which pair of numbers make the sum more than six hundred. कौन से नंबर का जो पेयर है वो सम करने पर सिक्स हंड्रेड से ज़्यादा जो है उसका आंसर आता है। तो यहाँ पर फर्स्ट है two hundred plus three hundred fifty less than six hundred. Next is one hundred plus five hundred fifty more than six hundred. तो इसका जो सम है वो है सिक्स हंड्रेड फिफ्टी, तो ये जो है मोर देन सिक्स हंड्रेड, आंसर है ऑप्शन नंबर बी। अब है question number four, difference between which pair of numbers is less than five hundred. इनमें से किस पेयर में जो है उनके बीच में फाइव हंड्रेड से कम का जो है डिफरेंस है। तो यहाँ पर ऑप्शन जो है ये गलत है, तो ये जो क्वेश्चन है आपका गलत है, तो आपके टीचर्स जो हैं इसे आपके स्कूल में करेक्शन कराएंगे, तो आप जो है उनके अकॉर्डिंग करेंगे। अब है question number two, answer these questions. Question is a bus is five metre long, एक बस जो है पाँच मीटर लंबी है। What will be the total length of nineteen such buses. तो ऐसी उन्नीस बसों की टोटल लेंथ जो है वो कितनी होगी। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, फाइव मीटर वन बस की जो लंबाई है वो फाइव मीटर है, तो नाइनटीन की आपको बतानी है, तो इसके लिए आप फाइव इंटू नाइनटीन, पाँच की नाइनटीन से मल्टीप्लाई कर देंगे। Five into nineteen equal ninety five metre. It means the total length of nineteen such buses will be ninety five metre. ऐसी उन्नीस बसों की लंबाई नाइन्टी फाइव मीटर होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है Ravi paid three thousand five hundred rupees for one hundred litre petrol. Ravi ने तीन हज़ार पाँच सौ रुपये सौ लीटर पेट्रोल के लिए पे किए। What was the cost of one litre petrol. तो आपको बतानी है कि वन लीटर पेट्रोल की कितनी कीमत थी। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड को वन हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे। So three thousand five hundred divide by hundred equal to thirty five rupees. It means the cost of one litre petrol was thirty five rupees. एक लीटर पेट्रोल की कॉस्ट थर्टी फाइव रुपीज़ थी। नेक्स्ट है सॉल्व द फॉलोइंग क्वेश्चंस। यहाँ पर क्वेश्चंस दिए गए हैं, आपको उन्हें सॉल्व करना है। First is how many rounds of the park must Devi Prasad run to complete two kilometre. Devi Prasad जो है पार्क का कितना चक्कर जो है दो किलोमीटर कंप्लीट करने के लिए लेगा। तो वन किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं? वन थाउजेंड और टू किलोमीटर में होते हैं टू थाउजेंड मीटर। तो यहाँ पर जो है सपोज कि जो देवी प्रसाद है वो यहाँ पर स्टार्ट करता है, चलना शुरू करता है, तो यहाँ से यहाँ तक उसने जब दूरी जो है क्रॉस की तो कितना चला वो 500 मीटर, फिर यहाँ से यहाँ तक चला 500 मीटर, तो कितने हो गए 1000 मीटर हो गए। फिर उसने यहाँ से यहाँ तक चला, जो पार्क है उसका इतना इतना आगे बढ़ा तो कितना हो गया 1500 मीटर, और फिर जहाँ से वो चला था वहाँ पर पहुँच गया, यानी कि उसका वन राउंड जो है पूरा हो गया। तो वह कितना चला टू किलोमीटर। तो उसे जो है टू किलोमीटर कंप्लीट करने के लिए पार्क का केवल एक चक्कर लगाना होगा। It means 500 plus 500 two times, उसके बाद फिर से 500 और फिर से 500, तो आप जो है फोर टाइम 500 को प्लस कर लेंगे, कितने हो गए 2000 metre. It means Devi Prasad will have to take one round of the park to complete two kilometres. Devi Prasad को जो है पार्क का एक चक्कर लगाना होगा दो किलोमीटर कंप्लीट करने के लिए। नेक्स्ट है the total weight of five balls is six hundred thirty gram. पांच बॉल्स का जो वेट है टोटल वो 630 ग्राम है। What is the weight of two such balls? तो ऐसी दो बॉल्स का वेट कितना होगा? तो total weight of five balls equal to 630 grams. पांच बॉल्स का टोटल वेट है 630 gram. Weight of one ball, तो पहले जो है आपको बताना है वन बॉल का वेट कितना होगा, तो इसके लिए आप क्या करेंगे 630 ग्राम डिवाइड बाई फाइव, फाइव से आप डिवाइड कर देंगे 630 को equal to 126 ग्राम। तो इसका जो आंसर कितना होगा, इट मीन्स वन बॉल का वेट होगा 126 gram. Now total weight of two balls, तो अब टू बॉल्स का वेट कितना होगा 126 ग्राम इन टू टू, यानी कि टू से मल्टीप्लाई कर देंगे equal to 252 gram. Total weight of two balls is 252 gram. Now next question is Sonal types 40 words in a minute. एक मिनट में सोनल 40 वर्ड्स टाइप करती है। How many words would she type in 12 minutes? तो 12 मिनट में वह कितने वर्ड्स टाइप करेगी? तो आप क्या करेंगे, 40 को 12 से मल्टीप्लाई कर देंगे। 40 into twelve equal four hundred eighty. It means Sonal would type 480 words in 12 minutes. Sonal 12 minute में 480 वर्ड्स टाइप करेगी। Next is children of a school are going on a trip to Bhopal. बच्चे जो हैं एक स्कूल के वो भोपाल एक ट्रिप पर जा रहे हैं। Look at the table, table देखिए, यहाँ पर टेबल दी गई है and answer the following questions, और दिए गए क्वेश्चंस के आंसर दीजिए। यहाँ पर ये क्लासेस हैं, क्लासेस में कितने बच्चे हैं, number of children. First class में thirty five children, second thirty seven, third class में फोर्टी टू चिल्ड्रन, फोर्थ में फोर्टी सिक्स एंड फिफ्थ में फोर्टी एट। तो टोटल कितने चिल्ड्रन हैं, तो टोटल है two hundred eight.
अब क्वेश्चन है how many children are going on the trip. Trip पर कितने बच्चे जा रहे हैं, तो कितने हैं टोटल 208, तो यहाँ लिख देंगे 208। ईच बस हैज 50 सीट्स, प्रत्येक बस में जो है 50 सीट है, कितनी 50। If they get 4 buses, यदि उन्हें 4 बस मिलती हैं, how many children will get seats, तो कितने बच्चों को सीट मिलेंगी। तो बस कितनी है 4, एक बस में कितनी सीट है 50, तो 50 को 4 से मल्टीप्लाई कर देंगे, कितना आंसर आएगा 200। और बच्चे कितने हैं 208, तो कितने बच्चों को सीट मिलेगी 200 को, तो आंसर है 200। अब है question number 4, write all possible 3 digit numbers using the digits 3, 5 and 7। इन तीनों डिजिट्स को यूज़ करके जितने भी पॉसिबल नंबर इनसे बन सकते हैं आपको वो बनाने हैं। तो इन तीनों डिजिट से नंबर बनेंगे 357, 375, 537, 573, 735 एंड 753। तो इसी के साथ आपकी ये Assessment शीट कंप्लीट होती है। मिलते हैं नेक्स्ट Assessment शीट के साथ। If you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.